Good morning to all of you in today's lecture of dry vacuum pump. आज हम बेसिकली ये समझेंगे कि Dry Vacuum pump क्या होता है, इसे कहाँ पे यूज़ किया जाता है और इसमें और लिक्विड रिंग वैक्यूम पंप और आपका Steam jet ejectors में बेसिकली क्या डिफरेंसेस होते हैं and various other things. So before starting today's lecture, अगर आपको मेरे लेक्चर्स अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना ज़्यादा पॉसिबल है उतना ज़्यादा दूसरों से शेयर कीजिए। मेरे इस लेक्चर के PDF का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जिसको भी ये डाउनलोड करना है वहाँ पे जाके डाउनलोड कर सकता है। सबसे पहले हम ये समझेंगे कि वैक्यूम की ज़रूरत क्यों होती है। तो याद रखिएगा कि केमिकल इंडस्ट्री में वैक्यूम सबसे ज़्यादा डिस्टिलेशंस में यूज़ होता है। अब जितने भी कंपोनेंट्स होते हैं उनका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है प्रेशर से। मीन्स जितना ज़्यादा मैं प्रेशर बढ़ाऊंगा उतना ज़्यादा मेरा बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा, या फिर जितना ज़्यादा मैं प्रेशर कम करूंगा उतना मेरा बॉइलिंग पॉइंट जो है वो डिक्रीज होगा। अब इसका बेसिकली बेनिफिट क्या मिलता है? मान लीजिए कि कोई ऐसा कंपोनेंट है जो मेरा 200 डिग्री पे बॉयल होना है, अगर अंडर वैक्यूम उसका बॉइलिंग पॉइंट 50 डिग्री सेंटीग्रेड है तो मैं क्या करूंगा, अपने सिस्टम में वैक्यूम लगाऊंगा और उसको लोअर टेम्परेचर पे बॉयल करूंगा। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि जो मेरे को पहले एनर्जी देनी थी उसको 200 सेंटीग्रेड तक बॉयल करने के लिए, वो अब जस्ट मेरे को 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक में मेरा काम चल रहा है। मीन्स मेरा आपका एनर्जी सेविंग। सेकेंड कि हाई बॉयलर्स फॉर्म होते हैं। कई मटेरियल्स ऐसे रहते हैं जो हाई टेम्परेचर्स पे जब काफ़ी देर तक उनका एक्सपोजर होता है तो उसमें काफ़ी सारे हाई बॉयलर्स फॉर्म होते हैं, तो उससे भी मेरा जो मटेरियल है वो डिकम्पोज होने से भी बचाने का में क्रिटिकल रोल, रोल प्ले करता है मेरा वैक्यूम। इसके बाद में काफ़ी सारे ऐसी एप्लीकेशंस होती हैं रेफ्रिजरेशन या फिर एयर कंडीशनिंग, एयर कंडीशनिंग में, कि जहाँ पे जो मेरा एयर के अंदर मॉइस्चर प्रेजेंट होता है वो काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल रोल प्ले करता है और वो मेरे इक्विपमेंट्स को डैमेज करता है। तो उस सारे सिनेरियोज में भी मैं वैक्यूम लगा के वहाँ से पूरी की पूरी एयर को बाहर खींच लेता हूँ, जिससे मेरा मॉइस्चर होने के चांसेस बिल्कुल नेग्लिजिबल हो जाते हैं। Moving to next slide. अब जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि वैक्यूम के लिए हम अलग-अलग तरीके के डिवाइसेस का यूज़ करते हैं। Either it may be liquid ring vacuum pump, steam jet ejectors and oil ring vacuum pump and dry vacuum pumps. अब इनका बेसिक Working principle मैं आपको स्लाइड यहाँ पे बताऊंगा, because already मैंने सेपरेट स्लाइड्स में ये काफ़ी ज़्यादा डिटेल में बता रखा है। अगर हम बात करते हैं लिक्विड रिंग वैक्यूम पंप की, तो इसका Working principle काफ़ी ज़्यादा ईजी रहता है। यहाँ से आपका लिक्विड जो है, यहाँ से आपका एयर इन करती है जो आपको सक करनी है। ये आपका केसिंग है, इस केसिंग के अंदर आपका एक लिक्विड प्रेजेंट होता है, that may be water और it may be other oils. ये जो सिलेक्शन है ये बेसिकली डिपेंड करता है कि जो आपको इसमें मटेरियल सक करना है, जो आपको इसमें एयर सक करनी है उस एयर के अंदर किस तरीके के कंटेमिनेंट्स बेसिकली प्रेजेंट हैं। इसके अंदर ये जो केसिंग के अंदर जो इम्पेलर प्रेजेंट होता है, ये इम्पेलर आपका सेंटर माउंटेड नहीं होता, ये सेंटर से थोड़ा हट के होता है। अब आप बोलेंगे ऐसा क्यों? इसका एडवांटेज ये होता है कि आप शुरू में देखिए, जो एयर आपने अंदर लिया, अंदर मान लीजिए वाटर प्रेजेंट है, जो एयर आपने अंदर सक की वो एयर इस वाटर के साथ में यहाँ पे ज़्यादा वॉल्यूम है, और जैसे जैसे ये इम्पेलर के साथ मूव करता रहता है वो जो मेरा वॉल्यूम है वो वॉल्यूम मेरा रिड्यूस होता चला जाता है। अब इसका एडवांटेज क्या है? इसका एडवांटेज ये मिलेगा कि जो मेरी एयर है उसके कंप्रेशन का काम इसका इम्पेलर का इसेंट्रिक होना करता है। मीन्स यहाँ से आपने एयर को सक किया, आफ्टर that इसके अंदर एयर कंप्रेस हुई और कंप्रेशन होने के बाद में ये आपका बाहर की तरफ मूव कर गई। अब हम बात करते हैं Steam jet ejectors की। Steam jet ejectors के केस में यहाँ पे देखिए हाई प्रेशर की स्टीम आ रही है, यहाँ पे आपकी एक नोजल प्रेजेंट रहती है, उस नोजल से निकलते ही इसकी वेलोसिटी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज कर जाती है। जैसे ही ये वेलोसिटी इंक्रीज की तो ये क्या करेगी, आपके सिस्टम के एयर को सक करेगी और उसको अपने साथ में लेके चली जाएगी, जिसकी वजह से आपका जो सिस्टम है उसमें बेसिकली वैक्यूम क्रिएट होता है। ये जस्ट बेसिक्स थे। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं वैक्यूम पंप्स के पहले टाइप की जो जनरली यूज किए जाते हैं। ये है गियर टाइप Vacuum pump. इसका Working principle काफ़ी ज़्यादा इजी रहता है। ये देखिए, ये दो गियर्स लगे हुए हैं, ये दो गियर्स हाई वेलोसिटी में बेसिकली मूव कर रहे हैं। तो जब ये दो गियर्स आपका हाई वेलोसिटी में मूव करेंगे तो ये क्या करेंगे, यहाँ पे एक लो प्रेशर का जोन क्रिएट कर देंगे, जिसकी वजह से ये सिस्टम से एयर को सक करेगा। आफ्टर that ये देखिए, ये अपने जो गियर्स हैं उनके साथ में ही एयर को टैप करके बाहर की तरफ खुद मूव करवा देते हैं और बाहर से यहाँ से बाहर निकाल देते हैं। ये आपका है गियर टाइप Vacuum pump का बेसिक वर्किंग। यहाँ पे किसी भी आपको अंदर मटेरियल लाइक जैसे पहले मेरे को ऑयल या ऑयल रिंग वैक्यूम पंप्स के केस में ऑयल या फिर लिक्विड रिंग वैक्यूम पंप्स के केस में लिक्विड रखना था, यहाँ पे किसी भी मीडिया की मेरे को ज़रूरत नहीं होती है। Next one is screw type vacuum pumps. इनका भी यूज़ काफ़ी ज़्यादा किया जाता है इंडस्ट्री में। जैसे वहाँ पे दो आपके स्क्रूज यूज़ हो रहे थे, दो गियर्स यूज़ हो रहे थे, यहाँ पे आपके दो स्क्रू यूज़ होते हैं। ये स्क्रू मूव करते रहते हैं, सेम Working principle रहता है, ये भी बाहर से एयर को सक करता है और अपने मूवमेंट के हिसाब से ये उसको कंप्रेस करके बाहर की तरफ डिस्चार्ज कर देता है। इसका Working principle बिल्कुल सेम होता है। अब हम बात करते हैं कि स्टीम जेट और Dry vacuum pumps अगर मेरे पास में दोनों अवेलेबल हैं तो मैं किसको सेलेक्ट करूंगा। याद रखिएगा, सिलेक्शन क्राइटेरिया जो रहता है वो काफ़ी ज़्यादा पैरामीटर्स पे डिपेंड करता है। लाइक अगर आप किसी ऐसी जगह पे हैं जहाँ पे स्टीम की रिक्वायरमेंट आपको स्टीम इजली अवेलेबल है तो वहाँ पे आप Steam jet ejectors को प्रेफर करेंगे। पहले मैं डिफरेंसेस बता देता हूँ, then मैं आपको सिलेक्शन का बेसिस बताऊंगा। Steam jet ejector के केस में स्टीम काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, जबकि Dry vacuum pumps के केस में स्टीम की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। इसके केस में पावर कंजम्पशन बिल्कुल कम होता है, इसके केस में हाई पावर कंजम्पशन होता है। यहाँ पे कंडेंसेबल लोड्स जो होते हैं वो काफ़ी कम होते हैं Steam jet ejector के केस में, पर Dry vacuum pump के केस में ये काफ़ी ज़्यादा होते हैं। इनका कॉस्ट काफ़ी कम होता है, Dry vacuum pumps का कॉस्ट काफ़ी हाई होता है। जो Steam jet ejectors होते हैं इनके लिए आपको काफ़ी ज़्यादा जगह की रिक्वायरमेंट होती है। Dry vacuum pumps के केस में ये छोटी सी जगह में इंस्टॉल किए जा सकते हैं। इनका जो मेंटेनेंस कॉस्ट होता है Steam jet ejectors का वो काफ़ी कम होता है, because इसमें मूविंग पार्ट्स ना के बराबर होते हैं, बट Dry vacuum pumps के केस में मेंटेनेंस कॉस्ट काफ़ी हाई होता है। अगर आप कोई ऐसा सिस्टम हैंडल कर रहे हैं जहाँ पे एसिडिक वेपर लोड्स हैं तो वहाँ पे आप Steam jet ejectors को ज़्यादा प्रेफर करते हैं, बट Dry vacuum pumps को वहाँ पे यूज़ किया जाता है जहाँ पे नॉन एसिडिक वेपर लोड्स होते हैं। अगर आप किसी ऐसी जगह पे हैं जहाँ पे मान लीजिए कि स्टीम की अवेलेबिलिटी काफ़ी ईजी है तो वहाँ पे आप Steam jet ejectors को प्रेफर करेंगे। बट किसी आप ऐसी जगह पे हैं जहाँ पे स्टीम आपको इजीली अवेलेबल नहीं है तो वहाँ पे आप Dry vacuum pumps को प्रेफर करेंगे। सेकेंड वन is costing. आपको ये देखना है कि आपको Steam jet ejector लगा के जो वेस्ट वहाँ से जनरेट होगा, जिसमें आपके सिस्टम एयर के साथ में जो कंटेमिनेंट्स आएंगे वो वाला जो वेस्ट जनरेट होगा वो आपको ज़्यादा महंगा पड़ रहा है, या फिर आपको Dry vacuum pumps की जो एक्स्ट्रा पावर जा रही है वो ज़्यादा महंगा पड़ रहा है। तो बेसिकली डिसीजन आपको लेना है कि आपको इनमें से कौन सा ज़्यादा एफिशिएंट पड़ने वाला है और किससे आपका मेन जो लास्ट में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आता है वो आता है पैसा, कि कहाँ पे आपका एक्सपेंस ज़्यादा होना है। Steam jet ejector आपको ज़्यादा खर्चा देगा या फिर Dry vacuum pump, उसके हिसाब से जो आपको सस्ता पड़ेगा in terms of effluent generation, their disposal, in terms of power, आप वही बेसिकली प्रेफर कीजिएगा। अब लास्ट वन हम बात करते हैं लिक्विड रिंग वैक्यूम पंप और Dry vacuum pumps के बीच में डिफरेंसेस की। तो याद रखिएगा कि जो लिक्विड रिंग वैक्यूम पंप्स हैं ये डिस्चार्ज टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं 45 degree to 150 degree, but dry vacuum pumps के केस में ये 450 डिग्री फ़ारेनहाइट तक जाता है। अगर आपके जो वेपर्स, जो एयर आप सक कर रहे हैं उसके अंदर काफ़ी सारे कंटेमिनेंट्स प्रेजेंट हैं जो बेसिकली आपके एसिडिक वेपर्स हैं या फिर काफ़ी वेपर लोड्स ज़्यादा हैं, तो आप लिक्विड रिंग वैक्यूम पंप्स को प्रेफर करते हैं और वहाँ पे आप Dry vacuum pumps का यूज़ नहीं करेंगे। अगर आप कॉस्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो लिक्विड रिंग वैक्यूम पंप के केस में खाली एक ही मूविंग पार्ट होता है, इसलिए इसका मेंटेनेंस जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा सस्ता होता है। बट आपके जो Dry vacuum pumps हैं इनके केस में जो लुब्रिकेटिंग ऑयल रहता है वो प्लस इसमें जो आपके मूविंग पार्ट्स रहते हैं वो आपके ज़्यादा होते हैं, जिसकी वजह से इसका जो मेंटेनेंस कॉस्ट होता है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होता है। लिक्विड रिंग वैक्यूम पंप्स के केस में आपको सीलेंट की ज़रूरत पड़ती है, बट Dry vacuum pumps के केस में आपको किसी भी तरीके के सीलेंट की ज़रूरत नहीं होती है।
जो लिक्विड रिंग वैक्यूम पंप्स हैं वो up to 25 torr easily vacuum create कर सकते हैं, बट Dry Vacuum pumps उससे भी कम 0.375 टॉर तक वैक्यूम आपको लाके दे सकते हैं। इनकी जो कैपेसिटी होती है लिक्विड रिंग वैक्यूम पंप्स की वो काफ़ी हाई रहती है, 39,000 क्यूबिक फीट पर मिनट, पर Dry Vacuum pumps की कैपेसिटी होती है ओनली 1400 क्यूबिक फीट पर मिनट। तो ये बेसिकली मैंने आपको डिफरेंट टाइप के वैक्यूम पंप्स बताए और कौन से वैक्यूम पंप का बेसिकली कहाँ पे यूज़ किया जाता है वो आपको बिल्कुल क्लियर कर दिया है। अब सिलेक्शन आपको करना है कि आपके हिसाब से कौन सी चीज़ आपको ज़्यादा सूटेबल है। होप आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट लेक्चर में I will be back with a new topic. Till then, good bye and have a nice day.